निजाम साहब, मुझे लगता है कि आपको भी बहुत धक्का लगा होगा। हमारे मित्र जो हैं, आपके भी मित्र बाबा सिद्दीकी चले गए और जिस तरीके से गए, मतलब ये क्या है, आपको क्या लगता है क्या है ये?
जी,
तो बड़ा अजीब गरीब मसला है ये।
सरकार की नाकामी है सर, सरकार की नाकामी है, मैनेज किया किया गया ये मर्डर है।
जी
सरकार अगर थोड़ा सा भी सोचती तो जो आदमी जेल के अंदर रह के उस दोनों जगह केंद्र में राज्य में उनकी सरकार है और दोनों के पास गृह मंत्रालय भी उन्हीं दोनों राज्यों के हैं, उसके बावजूद भी एक गुंडा आराम से जो है रह रहा है और उसके स्टेटमेंट्स बाहर आ रहे हैं, उनके लोग रोड पर घूम रहे हैं, महीनों पहले रेकी की जा रही है, लोग एक दूसरे के इंटरव्यू दे रहे हैं, फेसबुक पे लाइव दिखाया जा रहा है। तो ये सब चीजें जो हो रही हैं ये तो सरकार की फेलियरिटी हंड्रेड परसेंट है। अगर गवर्नमेंट चाहती तो बाबा सिद्दीकी की जान बचा सकती थी, लेकिन सरकार बिल्कुल नाकारा है।
प्रदीप जी।
वो चुनाव में जाने की तैयारी में वो सारा कुछ भूल गई है कि उसकी कुछ और भी जवाबदारियां हैं, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन होना है सिटी में, उसकी जिम्मेदारी है, नागरिक को सुरक्षा देना हंड्रेड परसेंट उनकी जिम्मेदारी है। लेकिन वो सारे चीजों को छोड़कर ऐसे काम में लगे हैं कि बस जितना कुछ माल मिलता है उसे बटोरो और उसके बारे में निर्णय देके फौरन भागो आगे से, बाकी कोई काम उनको दिख नहीं रहा है। अब आप सोचने वाली बात है कि राज्य में जिस नेता की हत्या हुई है वो राज्य के उप मुख्यमंत्री का करीबी है और उसके अलावा वो एक हाई प्रोफाइल लीडर है। ऐसा भी नहीं है कि कोई छोटा मोटा सा राजनेता है, एक हाई प्रोफाइल।